नमस्कार, आप देख रहे हैं INBCN News की हिंदी बुलेटिन न्यूज। तो देखते हैं आज की कुछ मुख्य खबरें। यवतमाल जिले में बाढ़ की स्थिति की समीक्षा करने के लिए राज्य के राहत और पुनर्वास मंत्री अनिल पाटिल जिले के दौरे पर है। इस बीच मंत्री पाटिल ने बाढ़ में फंसे इक्यासी लोगों को सुरक्षित निकालने के लिए एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम की सराहना की।
दौऱ्यावर असताना मला ही बातमी सकाळी सकाळी रेल्वेतनं उतरल्यानंतर कळली. मी या विभागाच्या प्रत्येक जिल्हा अधिकाऱ्यांची ताबडतोब नंदुरबारहूनच संपर्क केला आणि महागावला ज्या पद्धतीने लोक अडकलेली होती त्यांना रेस्क्यू करण्याच्या दृष्टिकोनातून आमच्या मुंबईमधल्या नियंत्रण कक्षाच्या माध्यमातून ताव एस डी आर एफ असेल किंवा एअरलिफ्टिंग करायची असेल तर त्या बाबतीत सूचना दिल्या आणि त्या दृष्टिकोनातून एस डी आर एफची टीमसुद्धा या ठिकाणी दाखल झाली. काल त्या पद्धतीने रेस्क्यू करायला एस डी आर एफला जर का काही अडचण आली तर हेली एअरलिफ्ट आपल्याला करता येऊ शकतं, तर हेलिकॉप्टरची सुद्धा व्यवस्था करण्यात आली. ते रायपूरहून nagpur आणि nagpurहून इथपर्यंत ते दाखलही झालं. पण एस डी आर एफच्या जवानांनी अतिशय उत्कृष्ट काम करून जवळपास एकशे दहा लोकांना रेस्क्यू करून सुरक्षित ठिकाणी हलवलेलं आहे.
चामोर्शी वन क्षेत्र के nagpur तक की घटना इस तालुका में बाघ द्वारा जानवरों पर हमला करने की घटना को एक साल हो गया है, जबकि नागरिकों और किसानों ने राहत की सांस ली है। जबकि 21 जुलाई को शाम लगभग साढ़े पाँच बजे चामोर्शी वन क्षेत्र के सोनापुर के जंगल में चरवाहा जानवरों को हमेशा की तरह चराने के लिए ले जा रहा था। एक धारीदार बाघ ने जानवरों पर हमला किया और एक गाय घायल हो गई। इससे किसानों में दहशत का माहौल व्याप्त हो गया है।
चामोर्शी वन क्षेत्र के सोनपुर ब्लॉक नंबर तीन सौ बासठ में वामन राजाराम रायशीदाम नामक चरवाहा अपने जानवरों को हमेशा की तरह चराने ले जा रहा था। तभी एक धारीदार बाघ ने जानवरों पर हमला कर दिया और nagpur चक के ईश्वर परशुराम मेश्राम की गाय घायल हो गई। निमसरकर आदि ने घटनास्थल पर पहुंचकर गंभीर रूप से घायल गाय का पंचनामा किया। डॉक्टर गेडाम ने दवा दी। यहाँ के वन क्षेत्र में बाघ के घुसने से किसानों और नागरिकों में भय का माहौल बन गया है। INBCN NEWS के लिए चामोर्शी से बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।
अपने देश में विविध जात समुदाय के लोग रहते हैं। हर एक समुदाय के भाट होते हैं जो घर घर जाकर उन परिवार की वंशावली बताते हैं।
जिस कारण नई पीढ़ी को अपने परिवार रिश्तेदार इसकी जानकारी होती है। इन भाटों के पास पुराना लिखित दस्तावेज होता है जो पुराने भोजपत्र पर मोड़ी लिपि में लिखा होता है। अनेक भाट लोगों का ये व्यवसाय परंपरागत होता है जो आज भी गांव कस्बे में दिखाई देता है।
INBCN news के लिए मौदा से संजय गिरडे की रिपोर्ट।
अकोला जिले के बालापुर में लगातार बारिश के कारण भीकू नदी में बाढ़ आ गई है। इस बाढ़ के नदी के चैनल के पास फंसे दो युवकों को बालापुर राजस्व विभाग के तहसीलदार राहुल ताड़े और उनकी टीम और बालापुर पुलिस स्टेशन के थानेदार अनिल जुमले ने बचाया है, जिसका वीडियो भी सामने आया। ग्रामीण इलाकों के गांव का संपर्क टूट गया है, इसलिए बालापुर प्रशासन की ओर से चुनौती दी गई है कि नागरिक कहीं भी पानी में ना जाए।
भिकुनखेड नदीकाठी दोन मुलं गुलाम जाफर आणि अब्दुल रसूल हे दोघं अडकले होते. ठाणेदार अनिल जुमळे साहेब व येथील मच्छिंद्रनाथ पथक व येथील तरुणांनी धाडस करून त्या दोन मुलांना जिवंत सुरक्षित बाहेर काढलेले आहे. कोणीही नदीकाठी कृपया जाऊ नये. सततच्या पावसामुळे नदी नाल्यांना पूर आलेला आहे. तरी सुरक्षित आपल्या घरी थांबावे ही विनंती.
महाराष्ट्र नवनिर्माण विद्यार्थी सेना के अध्यक्ष अमित ठाकरे ने श्री साई बाबा की समाधि के दर्शन किए। इस बार संगठन के जनसंपर्क अधिकारी तुषार शेलके मौजूद थे। अमित ठाकरे के श्री साई बाबा की समाधि के दर्शन करने के बाद इस बार संगठन के जनसंपर्क अधिकारी तुषार शेलके मौजूद थे। वहीं इस बार मंदिर पर्यवेक्षक राजेंद्र पवार भी उपस्थित रहे। शिरपुर बांध गोंदिया जिले के महत्वपूर्ण बांधों में से एक है। ये बांध मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्य की सीमा पर बना है और इससे महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के किसानों और नागरिकों को बड़े पैमाने पर लाभ होता रहा है। प्रशासन ने तय किया है कि तब तक इस बांध से पानी नहीं छोड़ा जाएगा। फिलहाल जिले में हो रही भारी बारिश के कारण जल्द ही यह बांध लबालब हो जाएगा और जल्द ही इस बांध से पानी निकालना शुरू हो जाएगा। कलेक्टर ने नागरिकों से अपील की है कि नदी पार करते समय सावधानी बरते और युवा सेल्फी लेकर अपनी जान से खिलवाड़ न करें।
आता हे तीन ते चार दिवसापासून जो कंटिन्यू समजा तुमचं पाऊस येत आहे त्याच्यामुळे आपल्या शिरपूर धरणाची हा जलसाठा त्र्याऐंशी पॉईंट तीनशे दस दल घनमीटर एवढा झालेला असून आम्हाला एकवीस जुलै दोन हजार एक एकतीस जुलै दोन हजार एकवीसपर्यंत एक दोन हजार तेवीसपर्यंत पासष्ट टक्केच्या जवळपास जलसाठा ठेवणे अनिवार्य आहे. आणि आजची आपल्या जलाशयाची पाणी पातळी ही तीनशे सत्तेचाळीस पॉईंट सव्वीस मीटर बावन्न पॉईंट चौदा पर्सेंटेज याच्यामध्ये आहे. अजून आपल्याला आठ ते बारा पर्सेंट याची वाट बघायची आहे. त्याच्यानंतर पासष्ट पर्सेंटच्या वरती जशी आपला पाणीसाठा वाढत आहे तेव्हा आपल्याला आमचे धरणाचे गेट ओपन करून तो पाणी बाहेर काढावं लागेल.
श्री संत गजानन महाराज पालकी के लोनार में आगमन होते ही लोनार नगर पालिका की ओर से आतिशबाजी से पालकी का भव्य स्वागत किया गया।
लोनार नगर पालिका अध्यक्ष पूनम पाटोड़े, कांग्रेस माजी जिला अध्यक्ष लक्ष्मण दादा घुमरे, उपनगर अध्यक्ष बादशाह खान, शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष शेख समद शेख अहमद, नगर सेवक संतोष मापारी, दौलत मानकर, मनीष पाटोड़े मौजूद थे। शेगांव का राज श्री गजानन महाराज वहीं चौपन साल से रहने की खाने की व्यवस्था स्वर्गीय विश्वनाथ इरतकर परिवार की ओर से की जाती है। इरतकर परिवार के भागवत इरतकर, गजानन इरतकर, कैलाश इरतकर, सतीश इरतकर परिवार की ओर से भक्ति भाव से आज भी खाने पानी की रहने की व्यवस्था की जाती है। इस समय शिवछत्र मित्र मंडल संस्थापक अध्यक्ष नंदकिशोर मापारी, लोनार शहर के पत्रकार संगठन के मार्गदर्शक डॉक्टर अनिल मापारी, लोनार तालुका पत्रकार संघ के अध्यक्ष शेख समद, शेख अहमद, उपाध्यक्ष संदीप मापारी, रहमान भाई, लोनार पुलिस स्टेशन के थानेदार निमिष मेहत्र के मार्गदर्शन में पुलिस का कड़ा बंदोबस्त तैनात था। INBCN News के लिए लोनार से संवाददाता की रिपोर्ट।
आज के बुलेटिन में बस इतना ही। रोजाना से खबरें देखने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS।